नमस्कार, फाइटर समाचार में आपका स्वागत है। पेश है आज 23 मार्च सुबह 6 बजे राजस्थान की खास खबरें। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने अपनी गिरफ्तारी के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में दायर याचिका अचानक वापस ले ली है। आपने कहा कि हमें जो बात कहनी है वो निचली अदालत में जाकर कहेंगे। फिलहाल सुप्रीम कोर्ट ने याचिका वापस लेने की इजाज़त दे दी है। इससे पहले प्रवर्तन निदेशालय ने भी सुप्रीम कोर्ट में कैविएट दाखिल की थी और अनुरोध किया था कि केजरीवाल की याचिका पर कोई भी फैसला लेने से पहले उनका पक्ष भी सुना जाए। अब खबर है कि केजरीवाल की लीगल टीम ने अचानक रणनीति में बदलाव किया है। लीगल सलाहकारों ने कहा कि हमें पहले लोअर कोर्ट में जाना चाहिए, वहां राहत नहीं मिलती तो फिर हाई कोर्ट जाएंगे, उसके बाद भी राहत ना मिलने की स्थिति में सुप्रीम कोर्ट जाना चाहिए। लीगल टीम की सलाह के बाद आपने सुप्रीम कोर्ट से याचिका वापस लेने का फैसला लिया। दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी से नाराज आम आदमी पार्टी के नेता और कार्यकर्ता देश भर में प्रदर्शन कर रहे हैं। जयपुर में भी पार्टी के कार्यकर्ता भाजपा ऑफिस का घेराव करने पहुंचे, जिन पर पुलिस ने लाठीचार्ज कर दिया, बल प्रयोग कर सभी को खदेड़ दिया गया। इस दौरान कुछ कार्यकर्ताओं को चोट भी लगी। पुलिस ने छह से ज्यादा लोगों को मौके से हिरासत में ले लिया है। आम आदमी पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष नवीन पालीवाल ने कहा कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार लोकतंत्र को खत्म करने में लगी हुई है। लोकसभा चुनाव से पहले वह जनता की आवाज को दबाने की कोशिश में जुटी है। यही कारण है कि उन्होंने देश के सबसे ईमानदार मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को जेल में डाल दिया है, जिसे आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं के साथ ही देश की जनता कभी स्वीकार नहीं करेगी। राजस्थान लोक सेवा आयोग को हिंदी लेक्चरर भर्ती 2022 में फर्जीवाड़े को लेकर डेली नए खुलासे हो रहे हैं। इस एग्जाम में फर्जी डिग्री लगाकर मेरिट हासिल करने वाली दो युवतियों भुतेल सांचौर निवासी ब्रह्मा कुमारी और वाड़ा बावड़ी सांचौर निवासी कमला कुमारी बिश्नोई से स्पेशल ऑपरेशन ग्रुप की पूछताछ जारी है। युवतियों ने बताया कि उन्हें एमए की फर्जी डिग्री उनके भाइयों ने लाकर दी थी। आरोपी सरकारी टीचर को रात सांचौर से और दूसरे आरोपी को जोधपुर से गिरफ्तार किया गया। इसमें से एक युवक दलपत सिंह सरकारी टीचर है, वहीं दूसरा आरोपी डॉक्टर है। एसओजी ने अब मेवाड़ यूनिवर्सिटी गंगरार को लेकर भी जांच शुरू कर दी है। इस यूनिवर्सिटी से एक फर्जी डिग्री ली गई थी। दरअसल एसओजी ने फर्जी डिग्री लगाकर एग्जाम देने वाली दो युवतियों कमला और ब्रह्मा कुमारी को गिरफ्तार किया था। मामले में आरपीएससी ने एफआईआर दर्ज करवाई थी। यूपी पुलिस पेपर लीक कांड में मेरठ एसटीएफ को बड़ी सफलता मिली है। एसटीएफ ने गुरुग्राम से नेचर वैली रिसोर्ट के मालिक सतीश धनखड़ को अरेस्ट कर लिया। ये वही रिसोर्ट है जहां 18 फरवरी सेकंड शिफ्ट में होने वाली पुलिस भर्ती परीक्षा का पेपर दो दिन पहले ही आउट करवाया गया था। रिसोर्ट में 1000 अभ्यर्थियों को बुलाकर एक साथ पेपर पढ़वाया गया था। पेपर को आउट कराने की पूरी प्लानिंग भी रिसोर्ट में ही बनी थी।
इसमें दिल्ली पुलिस का हेड कांस्टेबल, बिहार का डॉक्टर समेत अन्य शहरों से सॉल्वर पहुंचे थे। मेरठ एसटीएफ के एएसपी ब्रजेश कुमार सिंह ने बताया कि सतीश को रिसोर्ट से टीम ने अरेस्ट किया, उसे कंकरखेड़ा थाना लाया गया है, उससे पूछताछ की जा रही है। मामले में अब तक तीन सौ छियानवे लोगों की गिरफ्तारी हो चुकी है। गिरोह के मुख्य आरोपी रवि अत्री और राजीव नयन मिश्रा की तलाश जारी है। सुप्रीम कोर्ट ने सख्ती दिखाते हुए केंद्र सरकार की फैक्ट चेकिंग यूनिट की अधिसूचना पर रोक लगा दी। सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ की अगुवाई वाली पीठ ने अभिव्यक्ति की आज़ादी का हवाला देते हुए बॉम्बे हाईकोर्ट के 11 मार्च के उस आदेश को भी रद्द कर दिया, जिसमें सोशल मीडिया पर फर्जी और गलत सामग्री की पहचान करने के लिए संशोधित आईटी नियमों के तहत एफसीयू के गठन पर अंतरिम रोक लगाने से इनकार किया गया था। एफसीयू के गठन पर अंतरिम रोक लगाने से इनकार को लेकर सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की गई थी। इसी बीच केंद्र सरकार ने 20 मार्च को पीआईबी की फैक्ट चेकिंग यूनिट के लिए अधिसूचना जारी कर दी। मामले पर सुनवाई करते हुए सीजेआई चंद्रचूड़ ने कहा कि फैक्ट चेकिंग यूनिट पर केंद्र सरकार का नोटिफिकेशन हाईकोर्ट के अंतरिम फैसले के बीच आया है, ऐसे में इस पर अभी रोक लगनी चाहिए। कोर्ट ने कहा कि 2023 के संशोधन की वैधता की चुनौती को लेकर कई गंभीर संवैधानिक सवाल हैं। लोकसभा चुनाव 2024 के लिए राजस्थान में भाजपा ने 2 मार्च को पहली लिस्ट घोषित की थी। इस लिस्ट में भाजपा आलाकमान ने राजस्थान की 15 सीटों के लिए उम्मीदवारों की घोषणा की थी। बाकी बचे 10 दावेदार अपने नामों का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। 10 सीटों के दावेदारों की धुकधुकी बढ़ गई है, पर हर जगह एक ही सवाल गूंज रहा है कि अगली लिस्ट कब आएगी, राजस्थान की दूसरी लिस्ट में देरी क्यों हो रही है। चर्चा में है कि लोकसभा चुनाव में प्रदेश में शेष 10 सीटों पर प्रत्याशी घोषित करने में देरी के पीछे महिला प्रत्याशी का चयन मुख्य वजह है। नाम घोषित होने से पहले मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा और प्रदेश अध्यक्ष सीपी जोशी की भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा और गृह मंत्री अमित शाह के साथ बैठक हो सकती है। संभावना है कि पार्टी जल्दी ही बाकी बचे राजस्थान के 10 प्रत्याशियों की सूची जारी कर सकती है। राजस्थान में शिक्षा विभाग से जुड़े सरकारी और प्राइवेट स्कूल्स में फाइनल एग्जाम की डेट्स में लोकसभा चुनाव के कारण बदलाव कर दिया गया है। पहले ये परीक्षा 8 अप्रैल से शुरू होने वाली थी, जिसे 3 दिन पहले यानी 5 अप्रैल से आयोजित किया जाएगा। फाइनल एग्जाम का रिजल्ट 7 मई को घोषित होगा। माध्यमिक शिक्षा निदेशक आशीष मोदी ने एक आदेश जारी कर शिविरा पंचांग में फेरबदल किया है। पूर्व में जारी शिविरा पंचांग में 8 अप्रैल से 25 अप्रैल तक एग्जाम होने थे, लेकिन संशोधन करते हुए इसे अब 5 अप्रैल से 30 अप्रैल तक कर दिया गया है। दरअसल राज्य में 2 चरणों में लोकसभा चुनाव होगा। ऐसे में चुनाव वाले दिन स्कूल में अवकाश होगा। वहीं स्कूल टीचर्स को भी चुनाव ड्यूटी में लगाया गया है। एग्जाम 30 अप्रैल को खत्म होने के बाद 7 मई को रिजल्ट घोषित होगा।
जोधपुर के एक एक्सपोर्टर्स के साथ 50 लाख रुपए से ज़्यादा की ठगी हो गई। एक हैकर ने निर्यातक की मेल आईडी हैक कर उससे एक बड़े बायर को मेल भेजे और पेमेंट के लिए खुद का अकाउंट नंबर दे दिया और बायर ने भी मेल को सही मानते हुए उसे करीब 50 लाख का भुगतान कर दिया। एक्सपोर्टर ने साइबर थाने में एफआईआर दर्ज करवाई है। पुलिस ने बताया कि एक एक्सपोर्टर की फर्म की ईमेल आईडी किसी ने हैक कर उनके यूएस के बायर्स से बकाया तीन कंटेनरों की राशि करीब 45 लाख एक नए बैंक अकाउंट में देने का मेल भेज दिया, जिसे बायर ने स्वीकार कर नए अकाउंटर में पूरा पैसा भेज दिया। मामले में संबंधित निर्यातक को पता चला तो उन्होंने पुलिस में एफआईआर दी। फिलहाल साइबर थाना पुलिस मामले की जांच में जुटी है। लोकसभा चुनावों की आचार संहिता के दौरान शहरी निकायों में पट्टे जारी करने और नए निर्माण की स्वीकृति प्रदान की जा सकेगी, लेकिन पट्टे के लिए डिमांड राशि का आचार संहिता से पहले जमा होना जरूरी है। राज्य सरकार ने इस संबंध में स्थानीय निकायों को आदेश जारी किए हैं। स्वायत्त शासन विभाग के निदेशक एवं संयुक्त सचिव सुरेश ओला की ओर से जारी आदेशानुसार अधिनियम की धारा एक सौ चौरानवे के तहत नया भवन निर्मित करने, भवन को पुनर्निर्मित करने या भवन के तात्विक परिवर्तन करना आदि की स्वीकृति के लिए प्रस्तुत भवन मानचित्र आवेदन को अधिनियम में निर्धारित समय अवधि दो माह में निस्तारित करना होगा। पूर्व में स्वीकृत आवासीय व्यावसायिक योजनाओं में नीलामी में क्रय किए गए भूखंडों में आवंटी व क्रेता की ओर से यदि सभी देय भुगतान कर दिए गए हैं तो पट्टा जारी किया जा सकेगा। राजस्थान में भीलवाड़ा, राजसमंद, ब्यावर, टोंक, जालोर और नागौर में कुल 22 बड़े बजरी के ब्लॉक की नीलामी पर हाईकोर्ट ने रोक हटा दी है। 4 मार्च को हाईकोर्ट ने एक याचिका पर सुनवाई के बाद बजरी नीलामी पर रोक लगा दी थी। यह नीलामी 12 से 14 मार्च के बीच होनी थी। अब खान विभाग नए सिरे से नीलामी की तारीख जारी कर सकता है। हालांकि इसके लिए पहले निर्वाचन आयोग से अनुमति लेनी पड़ेगी। वहीं जयपुर में बजरी सप्लाई प्रभावित होने से कीमतें बढ़ रही हैं। राजस्थान हाईकोर्ट जोधपुर में सत्य स्वरूप सिंह जादौन नाम के व्यक्ति ने याचिका लगाई थी। इसमें कहा था कि उसकी डिस्ट्रिक्ट सर्वे रिपोर्ट जारी नहीं की गई है। वहीं राज्य सरकार को इस ऑक्शन से 300 करोड़ रुपए से ज्यादा के रेवेन्यू मिलने की उम्मीद है। जयपुर से सीकर आ रही रोडवेज बस में महिला के लाखों रुपए के सोने के गहने चोरी का मामला सामने आया है। चोर ने महिला के हैंडबैग की चेन खोलकर गहने चोरी कर लिए। घटना सीकर के उद्योगनगर थाना क्षेत्र की है। पुलिस को दी रिपोर्ट में 36 वर्षीय कविता शर्मा निवासी लोसल ने बताया कि वह किसी काम से अपने पति बालकृष्ण शर्मा के साथ जयपुर गई थी। इसी दौरान पति पत्नी जयपुर के सिंधी कैंप बस स्टैंड से सीकर आने वाली रोडवेज बस में बैठ गए। महिला के पास हैंडबैग था जिसमें सोने के गहने रखे हुए थे। बीच रास्ते में चोर ने महिला के हैंडबैग की चेन खोलकर हैंडबैग से सोने के गहने चोरी कर लिए। गहनों की कीमत करीब चार लाख रुपए थी। पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है।